नमस्ते फ्रेंड्स, आज हम वीडियो में देखेंगे NGO Darpan की वेबसाइट के ऊपर दर्पण आईडी कैसे क्रिएट करें या फिर जनरेट करें। एक बार आपने सारी इन्फॉर्मेशन भर दी वेबसाइट के ऊपर और फॉर्म सबमिट कर दिया तो उसके एक या दो दिन के बाद आपको एक मेल आएगा डिपार्टमेंट से डिपार्टमेंट से कि डॉक्यूमेंट्स अपलोड सक्सेसफुली का। इसका मतलब यही है कि आपको आपके जो इन्फॉर्मेशन है, जो डॉक्यूमेंट्स आपने सबमिट किए थे वो अप्रूव हो गए हैं और आपकी दर्पण आईडी बन गई है। अभी वो कहाँ पे मिलेगी, कैसे मिलेगी, तो देखिए जब आप लॉगिन करेंगे तो ऐसा दिखेगा आपके वेबसाइट के ऊपर, स्क्रीन के ऊपर। तो यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक ऑप्शन दिखाई देता है आपको, click here to generate unique ID. Click here का मतलब क्या है कि वहाँ पे क्लिक कीजिए जनरेट करने के लिए। तो जैसे हम यहाँ पे क्लिक करते हैं ना, तो देखिए यहाँ पे यूनिक आईडी जनरेट हो गई है। तो आप भी जब आपको एक मेल आएगा डिपार्टमेंट से कि अपलोड डॉक्यूमेंट सक्सेसफुली का, तो आपको लॉगिन करना है NGO Darpan की साइट के ऊपर और यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके दर्पण आईडी क्रिएट हो जाएगी। इसके बाद देखिए यहाँ पे एक नीचे ऑप्शन है click here to update your NGO profile. इसका मतलब यह है कि इसके बाद यहाँ से आगे अगर आपको कोई भी चेंजेस करना है, यहाँ पे जो भी आपने इन्फॉर्मेशन धरी भरी थी तो वो आप यहाँ पे आसानी से इन्फॉर्मेशन चेंज कर सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन है जो चेंज नहीं होती। कौन कौन सी इन्फॉर्मेशन चेंज नहीं होती? संस्था का पैन नंबर चेंज नहीं होता, संस्था का नाम चेंज नहीं होता, जो ईमेल आईडी है चीफ फंक्शनरी की वो चेंज नहीं होती, ईमेल आईडी मोबाइल नंबर तो वो चेंज नहीं होता है, बाकी के सारी इन्फॉर्मेशन चेंज होती है। ठीक है, तो इस वीडियो में अगर आपको कुछ भी डाउट है तो कमेंट बॉक्स में लिखिए, आपको आंसर ज़रूर मिलेगा। और आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया। अगले वीडियो में हम कुछ नई जानकारी सताएंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।